सभी समूह की महिलाओं को Prerana tv Channel की तरफ से नमस्कार। आप सभी दीदियों से निवेदन है कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। उत्तर प्रदेश के जनपद सोनभद्र के राबर्ट्सगंज में ग्रामीण आजीविका मिशन की तरफ से आईपीआरपी ट्रेनिंग का आयोजन किया गया। एनआरएलएम की तरफ से समूह की महिलाओं को लाभ पहुंचाने के लिए इंटरनल प्रोफेशन रिसोर्स पर्सन की ट्रेनिंग का आयोजन किया जा रहा है। इस ट्रेनिंग में 38 महिलाओं ने हिस्सा लिया। इसमें से सोनभद्र की 26 और आजमगढ़ जिले की 12 महिलाएं शामिल रही। एनआरएलएम के जिला प्रबंधक ने बताया कि उनकी तैनाती प्रत्येक ब्लॉक में बनाए गए चार कलेक्टरों में की जाएगी और यह महिलाएं रिसोर्स पर्सन के रूप में स्वयं सहायता समूह की मदद करेंगी। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के जिला प्रबंधक ने बताया कि इंटरनल रिसोर्स पर्सन का चयन समूह की तेजतर्रार महिलाओं में से किया जाता है। महिला जिले के सभी क्लस्टर में जाकर स्वयं सहायता समूह के संचालन में मदद करते हैं। इंटरनल स्कूल की रेगुलर बैठक कराएंगे, उनके बही खाते तैयार करने में मदद करेंगे और आजीविका के नए साधनों की तलाश करेंगे। जिला प्रबंधक ने बताया कि प्रारंभ में उन्हें छह हजार का वेतन और दो हजार का भत्ता दिया जाएगा, लेकिन महिलाओं को उनके परफॉर्मेंस के आधार पर बारह हजार से चौदह हजार तक भी दिया जाएगा। इंटरनल प्रोफेशन रिसोर्स पर्सन की ट्रेनिंग में लखनऊ से आए national resource person Shrimati Anita Pandey और राजीव अग्रवाल द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही है। विकास खंड क्षेत्र में संचालित स्वयं सहायता समूह की जिम्मेदारियां लगातार बढ़ती जा रही है। अब उनकी देखरेख को प्रत्येक क्लस्टर में एक एक छिबरामऊ विकास खंड क्षेत्र में संचालित स्वयं सहायता समूह की जिम्मेदारियां लगातार बढ़ती जा रही है। अब उनकी देखरेख को प्रत्येक क्लस्टर में एक एक आंतरिक प्रोफेशन रिसोर्स पर्सन आईपीआरपी की तैनाती होगी। इसके लिए परीक्षा पास करनी होगी, जिसके लिए आवेदन मांगे गए हैं।
शासन ने अब स्वयं सहायता समूह की जहां एक तरफ तमाम जिम्मेदारियां बढ़ाई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उनकी देखरेख को आईपीआरपी की नियुक्ति का भी ताना-बाना बुना है। इसके तहत क्षेत्र में संचालित स्वयं सहायता समूह से जुड़े स्वयं सेवकों की परीक्षा होगी। उसमें चयन के बाद उन्हें आईपीआरपी के तहत नियुक्ति कर उनकी देखरेख में स्वयं सहायता समूह का संचालन होगा। इनके चयन को शासन ने परीक्षा के लिए विज्ञप्ति जारी की है। चयनित होने वाले स्वयं सहायता समूह के सदस्य को प्रशिक्षण दिया जाएगा। फिर उसके आधार पर वह अपना काम शुरू करेगा। आईपीआरपी चयन की योग्यता और उसके मापदंड भी निर्धारित कर दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के जनपद सोनभद्र के राबर्ट्सगंज में ग्रामीण आजीविका मिशन की तरफ से आईपीआरपी ट्रेनिंग का आयोजन किया गया। एनआरएलएम की तरफ से समूह की महिलाओं को लाभ पहुंचाने के लिए इंटरनल प्रोफेशन रिसोर्स पर्सन की ट्रेनिंग का आयोजन किया जा रहा है। इस ट्रेनिंग में 38 महिलाओं ने हिस्सा लिया। इसमें से सोनभद्र की 26 और आजमगढ़ जिले की 12 महिलाएं शामिल रही। एनआरएलएम के जिला प्रबंधक ने बताया कि उनकी तैनाती प्रत्येक ब्लॉक में बनाए गए चार कलेक्टरों में की जाएगी और यह महिलाएं रिसोर्स पर्सन के रूप में स्वयं सहायता समूह की मदद करेंगी। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के जिला प्रबंधक ने बताया कि इंटरनल रिसोर्स पर्सन का चयन समूह की तेजतर्रार महिलाओं में से किया जाता है। महिला जिले के सभी क्लस्टर में जाकर स्वयं सहायता समूह के संचालन में मदद करते हैं। इंटरनल स्कूल की रेगुलर बैठक कराएंगे, उनके बही खाते तैयार करने में मदद करेंगे और आजीविका के नए साधनों की तलाश करेंगे। जिला प्रबंधक ने बताया कि प्रारंभ में उन्हें छह हजार का वेतन और दो हजार का भत्ता दिया जाएगा, लेकिन महिलाओं को उनके परफॉर्मेंस के आधार पर बारह हजार से चौदह हजार तक भी दिया जाएगा। इंटरनल प्रोफेशन रिसोर्स पर्सन की ट्रेनिंग में लखनऊ से आए national resource person Shrimati Anita Pandey और राजीव अग्रवाल द्वारा ट्रेनिंग दी जा रही है। विकास खंड क्षेत्र में संचालित स्वयं सहायता समूह की जिम्मेदारियां लगातार बढ़ती जा रही हैं।
अब उनकी देखरेख को प्रत्येक क्लस्टर में एक एक छिबरामऊ विकास खंड क्षेत्र में संचालित स्वयं सहायता समूह की जिम्मेदारियां लगातार बढ़ती जा रही है। अब उनकी देखरेख को प्रत्येक क्लस्टर में एक एक आंतरिक प्रोफेशन रिसोर्स पर्सन आईपीआरपी की तैनाती होगी। इसके लिए परीक्षा पास करनी होगी, जिसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। शासन ने अब स्वयं सहायता समूह की जहां एक तरफ तमाम जिम्मेदारियां बढ़ाई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उनकी देखरेख को आईपीआरपी की नियुक्ति का भी ताना-बाना बुना है। इसके तहत क्षेत्र में संचालित स्वयं सहायता समूह से जुड़े स्वयं सेवकों की परीक्षा होगी। उसमें चयन के बाद उन्हें आईपीआरपी के तहत नियुक्ति कर उनकी देखरेख में स्वयं सहायता समूह का संचालन होगा। इनके चयन को शासन ने परीक्षा के लिए विज्ञप्ति जारी की है। चयनित होने वाले स्वयं सहायता समूह के सदस्य को प्रशिक्षण दिया जाएगा, फिर उसके आधार पर वह अपना काम शुरू करेगा। आईपीआरपी चयन की योग्यता और उसके मापदंड भी निर्धारित कर दिए गए हैं।